Assalamu Alaikum. आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं अलग अलग तरह के chocolate decorations. आज यहाँ पर जो है हम बेकरी स्टाइल chocolate डेकोरेशंस बनाकर रेडी करने वाले हैं। हम यहाँ पर जो है चार तरह के अलग अलग chocolate डेकोरेशंस आज बनाने वाले हैं। और जैसा कि हम जानते हैं, बेकरी स्टाइल केक बनाने के लिए जो है Chocolate Decoration जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। बेकरी में जो है इसी तरीके से अलग अलग chocolate डेकोरेशंस का यूज़ करके जो है नई नई केक की डिज़ाइन बनाई जाती है। इसी तरीके से chocolate डेकोरेशंस बनाकर रेडी करने वाले हैं। और आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो आप चैनल को जो है वो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने जो है डार्क कंपाउंड chocolate और वाइट कंपाउंड chocolate ले लिया है। यहाँ पे हमने 200 ग्राम डार्क कंपाउंड chocolate और 100 ग्राम वाइट कंपाउंड chocolate ले लिया है। और chocolate को हमने इस तरीके से छोटा-छोटा सा जो है वो कट कर लिया है। यहाँ पे हम जो है डबल बॉयलर मेथड से जो है chocolate को मेल्ट करेंगे। और ये देखिए इस तरीके से हमने जो है chocolate का बाउल रख देना है। हम जो है इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट में ये देखिए chocolate हमारा जो है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है। और Chocolate Decoration बनाने के लिए जो है आप किसी भी तरह का chocolate यूज़ कर सकते हो। अब हमने यहाँ पे जो है वाइट कंपाउंड chocolate को भी इसी तरीके से मेल्ट कर लेना है। ये देखिए वाइट कंपाउंड chocolate भी अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हमने दोनों chocolates को जो है वो थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जब chocolate थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब हमने chocolate को जो है वो पाइपिंग बैग में अच्छे से फिल कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से जब chocolate थोड़ा सा ठंडा हो जाए तभी हमने chocolate को जो है वो पाइपिंग बैग में अच्छे से सेट कर लेना है। दोनों ही chocolates जो है हमने पाइपिंग बैग में अच्छे से सेट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब हमने यहाँ पर जो है एक बटर पेपर ले लिया है और जो फर्स्ट डेकोरेशन हम बना रहे हैं वो हम जो है इस तरीके से एक जिगजैग जिगजैग वाला जो है पैटर्न बना लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से जो है अब हमने chocolate को अच्छे से रूम टेम्परेचर पर सेट होने देना है। अब हमने इसके ऊपर जो है डार्क कंपाउंड chocolate डाल देना है। और ये जो डार्क कंपाउंड chocolate है फ्रेंड्स, ये भी अच्छी तरीके से ठंडा होना चाहिए। अगर हम गर्म chocolate जो है वाइट कंपाउंड chocolate पर डालेंगे,
वाइट कंपाउंड chocolate
मेल्ट हो जाता है। इसके लिए डार्क कंपाउंड chocolate जो है वो नॉर्मली ठंडा होना चाहिए।
ये देखिए इस तरीके से जब हम चेक करेंगे तो ये जो chocolate है हमारे हाथों पर जो है वो चिपक नहीं रहा है।
इसका मतलब chocolate अच्छे से सेट हो गया है। अब हमने एक स्केल की हेल्प से इस तरीके से जो है स्क्वायर बना लेना है। नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर 10 मिनट हमने इसको ऐसे ही छोड़ देना है, ये अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए, अब हमने यहाँ पर जो है एक नोज़ल ले लिया है और जो स्क्वायर्स हमने बनाए हैं, स्क्वायर्स में हमने इस तरीके से जो है सर्कल बना लेना है। ये देखिए, अब हमने जो है इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। अब हम यहाँ पर जो है दूसरा Chocolate Decoration बना रहे हैं, जिसमें हमने यहाँ पे जो है वाइट कंपाउंड chocolate से इस तरीके से जो है छोटे छोटे से जो है ये डॉट्स बना लिए हैं और ये डॉट्स को हमने अच्छे से रूम टेम्परेचर पर जो है वो सेट कर लेना है। इसके ऊपर अब हमने जो है डार्क कंपाउंड chocolate सेट करना है। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से हमने जो है डार्क कंपाउंड chocolate जो है वो सेट कर लेना है और इसको भी हमने 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। ये देखिए, जब हम इस तरीके से हाथ से चेक करते हैं तो ये बिल्कुल भी जो है हाथों पे चिपकता नहीं है। अब हमने यहाँ पर जो है एक फ्लावर शेप का कुकी कटर ले लिया है और इस कुकी कटर से जो है अब हम इस तरीके से फ्लावर वाला Cakedecoration बनाएंगे और उसमें हमने एक छोटा सा सर्कल कर लिया है। ये देखिए, इसको भी हमने जो है फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। अब हम यहाँ पर जो है नेक्स्ट Chocolate Decoration बना रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने जो है एक स्पून की हेल्प से इस तरीके से बटर पेपर पे जो है chocolate को अच्छे से सेट कर लिया है और इस तरीके से हमने ये डिज़ाइन बना लेनी है। बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन है। आप भी इस Chocolate Decoration को जो है वो ज़रूर से ट्राई कीजिए। ये देखिए, इस तरीके से हमने जो है chocolate को अच्छे से सेट कर लेना है और Chocolate Decoration से जो है केक का जो लुक है वो बहुत ही अच्छा दिखाई देता है और केक जो है वो बहुत अच्छा बन के रेडी होता है। अब हमने chocolate को जो है 10 मिनट ऐसे ही छोड़ देना है और जब chocolate अच्छे से सेट हो जाए तब हमने इसके ऊपर जो है इस तरीके से वाइट कंपाउंड chocolate से जो है छोटे-छोटे से डॉट्स बना लेने हैं। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही सिंपल सी Chocolate Decoration है फ्रेंड्स। आप भी जो है इस तरह की Chocolate Decoration बना के जो है केक को डेकोरेट कर सकते हो।
ये देखिए, अब हमने इसको 10 मिनट के लिए जो है फ्रिज में रख देना है सेट होने के लिए।
अब हमने यहाँ पर जो है ये सिल्वर फॉइल पेपर ले लिया है और फॉइल पेपर को जो है हम इस तरीके से एक गोला बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने फॉइल पेपर का जो है एक गोला बना लिया है।
ये देखिए, अब हम इसको आहिस्ता आहिस्ता करके जो है ओपन करेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरीके का डिज़ाइन जो है वो फॉइल पेपर पर इजीली बन जाता है। ये देखिए, यहाँ पे हमने जो है डार्क कंपाउंड chocolate अच्छे से सेट कर लेना है। इस तरीके से जो Chocolate Decoration बनता है ना फ्रेंड्स, वो Chocolate Decoration जो है वो बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। एक अलग तरह का टेक्सचर जो है वो Chocolate Decoration पर बन के रेडी होता है। यहाँ पे देखिए, इस तरीके से हमने जो है chocolates Decoration बना के रेडी कर लिए हैं। अब हमने इसको 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देना है। और अब हम वन बाय वन जो है सारे Chocolate Decoration को अच्छे से निकाल देंगे। ये देखिए, जो फर्स्ट डेकोरेशन हमने बनाया है स्क्वायर वाला, ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा हमारा Chocolate Decoration बन के रेडी हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमने यहाँ पे जो है जो दूसरा हमने Chocolate Decoration बनाया है फ्लावर वाला, आहिस्ता से जो है हमने यहाँ पर स्लोली स्लोली हमने यहाँ पर जो है Chocolate डेकोरेशंस को निकाल लेना है। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, और इस तरीके से हमने हल्के हाथों से प्रेस करके जो है Chocolate डेकोरेशंस को रिमूव करना है। ये देखिए कितने अच्छे हमारे Chocolate Decoration बन के रेडी हुए हैं। और ये जो पर्ल्स वाला हमने डेकोरेशन बनाया है फ्रेंड्स, ये देखिए, ये पर्ल्स वाला Chocolate Decoration भी कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। इसी तरीके से जो है हमने सारे Chocolate डेकोरेशंस जो है वो रिमूव कर लेने हैं। और इन Chocolate Decoration को जो है आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हो। और ये देखिए, जो फॉइल पेपर पे हमने Chocolate Decoration बनाया है, ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, chocolate पर जो है कितना अच्छा टेक्सचर दिखाई दे रहा है।
और जब हम इसे केक डेकोरेट करेंगे तो जो केक का लुक है वो बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर इस पे बन के रेडी हुआ है। और ये देखिए यहाँ पर हमने अलग-अलग तरह के जो है chocolate डेकोरेशंस बनाकर रेडी कर लिए हैं। और बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से आज हमने ये chocolate डेकोरेशंस बनाए हैं फ्रेंड्स। और आज का ये सिंपल सा Chocolate Decoration का वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स, कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। और ऐसे ही नई रेसिपीज़ के लिए Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए। Thanks for watching.